नमस्कारम, गुरुजी, मेरा नाम अर्चना है, मेरा प्रश्न जोतिश से संबंदित है, शादी के लिए लोग कुंडलिया मिलाते हैं, और वे कहते हैं इस लड़की में बहुत सारे दोश हैं, और उसकी शादी एक पीड से करानी पड़ेगी, और एक कुमदोश होता है, अरे मैं कुंडली के बारे में तू नहीं जानता, पर एक पेड से शादी करना एक अच्छा विचार है, कितना स्थिर पती होगा असल में मैं आपको एक बहतर सुझाव दे रहा हूँ, मैं आपकी शादी एक पहार से करा सकता हूँ वो आपके लिए हमेशा मौजूद रहेगा, आपको कभी परेशान नहीं करेगा, आदर शाद्मी, है ना? हाँ? तो हम दो इंसानों के साथ मिलकर रहने को बहुत बड़ा जमेला बना रहे हैं आखिरकार, दो इंसान साथ जुड़ना चाहते हैं क्योंकि यह जरूरते हैं, ठीक है? शारीरिक जरूरते हैं, मानसिक जरूरते हैं, भावनात्मक जरूरते हैं, सामाज एक, आर्थिक और दूसरी तरह की जरूरते हैं इन सब को एक शालीन तरीके से पूरा करने के लिए हम कुछ व्यवस्था करते हैं, ताकि हम इन चीजों को शालीनता से चला सकें, क्योंकि हमारी जरूरतें धर्ती के दूसरे जानवरों की जरूरतों से अलग नहीं हैं, जरूरतें वहीं हैं, बस इतना है कि चुँकि हमारे लोग कहते हैं शादियां स्वर्ग में बनाई जाती हैं, मेरे खयाल से इसलिए शादियां असफल होती हैं, क्योंकि मूल रूप से दो लोगों की शादी के लिए, देखिए सितारों को मिलाना बहुत आसान है, वे उन सभी चीजों को ठीक कर सकते हैं, लेकिन इन दो बेवकू कोई नहीं जानता की कैसे किया जाए, जब तक इस इरादे से संबंध में नहीं आते की किसी तरह, किसी तरह मुझे इस इनसान को अपनी ओर से सर्वश्रिष्ट देना चाहिए, जो अभी मेरे पास बैठा है, अगर आप उस इरादे से शादी या किसी रिष्टे में नहीं तो जाहिर है कि टकराव होंगे, अगर आप ये खोज रहे हैं कि किसी से कैसे खुशी निचोड़ी जाए, वैसे शुरू में ये पूरा अच्छा होगा, ये रोमैंटिक लगेगा, पर कुछ समय बाद ये एक आपदा होगी, इसलिए नहीं कि सितारे टकरा रहें, बस इसलि जाए, क्यूंकि आप किसी से खुशी निचोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, और वो आप से खुशी निचोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ समय बाद ये हर हाल में एक संखर्ष बन जाएगा, अगर आप ये देख रहे हैं कि कैसे खुद को दूसरे इंसान के प्रती क्यूंकि देखिए, मैं आपको एक चुटकुला सनाता हूँ, ठीक है, ये एक गंभीर सवाल है, लेकिन एक बार ऐसा हुआ, शंकरन पिल्ले युनिवर्स्टी में थे, तो एक दिन वो प्रोफेसर के पास गए और बोले, सर, एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ पर मुझे आपकी मदद की जरूरत है, प्रोफेसर ने कहा, बेशक, मैं यहाँ पर इसलिए हूँ, क्रिपिया मुझे बताईए, आप क्या चाहते हैं, तो तब उसने कॉलेज की एक सुन्दर लड़की का जिक्र किया, शायद आप, और कहा, सर, मैं उससे बहुत ज्यादा प्रेम करता हूँ, और मैं पचास प्रतिशत सफल हूँ, मुझे आपकी मदद चाहिए, प्रोफेसर ने कहा, देखो, मैं ऐसी चीजों में नहीं, बलकि पढ़ाई में आपकी मदद करने के लिए यहाँ हूँ, लेकिन वैसे आपका ये कहने का मतलब क्या है, आप पचास प्रतिशत सफल हैं, उसने कहा, सर, मैं पूरी तरह से उसके प्रेम में हूँ, लेकिन वो न पहसूस होता है, ये वाकई बहतर होगा कि दूसरे को ना पता हूँ, क्यूंकि अब ये पूरी तरह से आपका प्रेम है, आप दोनों पक्ष मैनेज कर सकते हैं, क्यूंकि इंसान, आप जानते हैं, वे उपर नीचे होते रहते हैं, तो दो लोगों का मेल बैठाने के लिए, क्या आपको ग्रहों और सितारों और हर चीज को तोड़ना मरोना होगा, बिल्कुल नहीं, बात सिर्फ ये है कि हम इसे लेकर बहुत जमेला कर रहे हैं, आपने गोतर की बात कि, तो ये एक सरल, आसान तरीका था, बच्चे पैदा करने के लिए वंच की शुधता को मैनेज क करने का एक पारंपरिक तरीका था, क्यूंकि शादी आखिरकार बच्चे पैदा करने के बारे में है, ठीक है, आप और मैं यहाँ इसलिए हैं, क्यूंकि किसी ने बच्चे पैदा किये, है ना, तो वंच की शुधता कायम रखना, ताकि जो लोग किसी तरह से भाई-भेन मा ही हो सकते हैं, पर मोटे तोर पर हम नहीं जानते की कौन-कौन है, कुछ शानुवांशिक अनुसंधान हुए हैं, अगर आप यह कराते हैं, दुरभागे से आप देखेंगे की कुछ, अभी-अभी कोई मुझे बैंगलोर में एक चौंकाने वाले तरीके से बता रहा था, अब इससे कोई फरक नहीं पड़ता, पर एक करीबी समाज में, जहां लोग बहुत करीब रहते हैं, इसे कायम रखना बहुत महत्वपूर्ण हैं, क्यूंकि जब दूसरा हर कोई ये सोचता है, कि जिससे आप शादी कर रही हैं, वो आपका भाई है, तो वहां रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा. तो आप जिससे चाहे शादी कीजिए, क्यूंकि अगर आप किसी ऐसे इंसान से शादी करती हैं, जिसे आप नहीं चाहती, तो आप अपने जीवन को दुखी बनाएंगे और दुर्भागे से उसका जीवन भी दुखी बनाएंगे. मैं उस आदमी को बजाने की कोशिश कर र झाल आप झाल आप जब दुखी बनाएंगे. मैं प्या जाएंगे. मैं उस को दुखी बनाएंगे. मैं जाएंगे. मैं तो आप जाएंगे.